तू ही अब, तू ही तब, तू ही कल तक है, तू ही तो फलक है, तू ही तेरा लक है, है, है। इस पल में जियो, वक्त को जाने ना तो, अब दिल में जो आग है उसे बढ़ जाने दो। तेरी शान की पहचान हो, कुछ ऐसा कर दिखाना, तेरा नाम लेगा ये जमाना, तेरा नाम लेगा ये जमाना।
नमस्कार। देवी अहिल्या विश्वविद्यालय में आज इस कार्यक्रम की शुरुआत करने में मुझे बहुत खुशी हो रही है। कुलपति जी अनिल कुमार जी और सभी फैकल्टी का और सभी स्टूडेंट्स का इस कार्यक्रम में स्वागत। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारा ऐसा मानना है कि हर व्यक्ति में प्रतिभा है, लेकिन उस प्रतिभा को पहचानना और उसको समझना स्वयं के लिए, अगर समझ में आ जाए उसकी, उसको बढ़ाना, वही हम समझते हैं कि एक प्रगति का एकमात्र साधन हमारे सामने है। तो आज का विषय concept of happiness, what is happiness, ये विषय इस प्रकार का है कि इसके ऊपर दो चार दिन भी चर्चा की जा सकती है। तो आइए देखते हैं कि हमने क्या इसके विषय में कुछ लोगों से पूछा तो उन्होंने क्या कहा कि what is the concept of happiness.
Her as के साथ खुशी बदलती रहती है। जैसे बचपन में खिलौना मिल जाए वो खुशी, कॉलेज लाइफ में मस्ती मिल जाए, पढ़ाई अच्छी हो जाए वो खुशी, और अभी पैसा अच्छा मिल जाए वो खुशी, घर वाले सेटिस्फाइड हो वो खुशी।
खुशी लाइक यार कुछ भी आप करते हो तो उसमें मज़ा आना चाहिए, फैमिली के लिए कुछ करते हो, काम करते हो तो पैशन भी होता है, सब मज़ा आना चाहिए आपको।
Until or unless I don't get a job, I'm not at all happy. It's very, very tough to get a job.
खुशी का समय जब सब कुछ घर परिवार से संपन्न व्यक्ति हो और हर व्यवस्थाएं अवेलेबल होती रहें, परिवार अच्छा चलता रहे, बच्चे सुखी रहें, ये सबसे बड़ी खुशी है।
खुशी का एक सिंपल सा मीनिंग मेरे लिए है कि मेरी वजह से अगर किसी आँखों, किसी की आँखें छलक जाए, मतलब किसी के चेहरे पे मुस्कान आ जाए, तो मेरे लिए वो खुशी है।
खुशी तो ढूंढी जाती है आज की डेट में।
खुशी तो ढूंढनी पड़ती है क्योंकि स्ट्रगल रही है मेरी लाइफ में तो पूरी, क्योंकि आप अपने बच्चों को जितना मर्जी दे दें वो ना नहीं करेंगे आपको, वो कहेंगे सारा हमारा है ये है।
मैं बीटेक कर रही हूँ, तो जब हम क्लास बंक करके सारे फ्रेंड्स साथ में रहते हैं और वो सबसे ज़्यादा खुशी की चीज़ है।
मैं सेल्समैन हूँ, जॉब करता हूँ। मेरी सबसे बड़ी खुशी घूमने में होती है और नए नए लोगों से बात करने में, और मैं सिंगर बन जाऊँ, ये सबसे बड़ी खुशी होगी मेरे लिए।
मैं यहाँ पे जॉब कर रही हूँ और जॉब करने का मेरा उद्देश्य है जिस जो मुझे यहाँ से पैसा मिलता है वो मैं अपनी फैमिली को देती हूँ और फिर जब फैमिली को पैसे देती हूँ तो लोग बहुत खुश होते हैं और मुझे भी बहुत अच्छा लगता है।
I am a sports enthusiast. मेरे लिए खुशी का मतलब सोना है, खाना है, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना है और जिम करना है।
तो आपने कुछ लोगों को सुना, आपका क्या मायने है खुशी का? कौन आप में से कुछ अलग बताएगा? What is, what do you mean by happiness? What do you think what is happiness?
I am a hostelite, तो मेरे लिए घर का खाना is happiness.
वाह वाह, <laughs>
डेफिनेटली।
सर मेरे लिए सेटिस्फैक्शन है, सेटिस्फैक्शन ही मेरे लिए हैप्पीनेस है। और दिन में मेरी माँ से एक बात, एक बार बात हो जाए, वही खुशी है मेरे लिए।
अच्छा, वेरी गुड।
सर मैं एक बहुत बड़ा ड्रीमर हूँ, तो सर मेरे लिए हैप्पीनेस वही है जो मेरे ड्रीम जैसे अचीव हो जाते हैं, वो मेरे लिए हैप्पीनेस है।
इंसान की आशाएँ असीमित होती है, परंतु संतुष्टि इसलिए पूरी नहीं मिल पाती है। तो मैं यह कहता हूँ कि खुशी वह होती है कि जब हम किसी भी चीज़ से संतुष्ट हो जाते हैं तो वह मेरे लिए खुशी होती है।
Very good.
Sir मेरे पेरेंट्स को मुझसे बहुत उम्मीदें हैं, तो मैं उनकी उम्मीदें जब पूरी कर पाऊंगा और जब वो खुश होंगे तो मेरे लिए खुशी है।
तो पेरेंट्स की खुशी ही आपके लिए सबसे बड़ी खुशी है।
जी सर।
बहुत अच्छे, वेरी गुड।
सर अभी तक हम खुशियाँ सिर्फ हमसे बहुत कनेक्टेड लोगों के साथ ही ढूंढते हैं कि अगर वो सेटिस्फाई हो जाए। हमें अब ये दायरा थोड़ा सा शायद अपना बड़ा करना चाहिए और ऐसे लोग जो हमसे डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं हैं, जब उनकी आंखों में खुशी देखते हैं तो शायद वो है। एक रास शायद, अ, सिग्नल पे एक बच्चा खड़ा है, हम उसको डायरेक्टली I don't believe कि उनको पैसे देना चाहिए, पर किसी भी तरह उनको अगर हम खाने की चीज़ें या इस तरह दें तो उनके आंखों में जो एक ब्राइटनेस आती है वो खुशी शायद, और इसको हम बढ़ाएं तो शायद बेटर होगा। And I feel happiness in that.
Good, good, good. अच्छा, एक और प्रश्न, अनुभूति कैसे होती है आपको खुशी की? How do you feel that happiness? What happens to you when you are happy? How do you know that you are happy?
जो स्माइल है वो एक सिंबल होती है कि इसको खुशी मिल रही है, और जब बहुत ज़ोर से हंसता है तो उसको आत्मसात होता है, उसे खुशी हो रही है। उसकी आंखें, उसकी colour of the eyes, colour of the body gesture changes, so that is symbolically.
So smile and, and laughter is an, an expression of happiness.
Yes, yes, yes.
Right, very good.
खुशी वो है जब आपकी आँखों से आँसू आ जाए। ऐसा कई बार होता है कि अल्टीमेट।
यस, वेरी गुड, आँखों में आँसू आ जाए। यस,
जब आप खुश होते हो तो आप बहुत एक्साइटेड होते हो और ऐसा ऐसा एक माहौल हो जाता है कि आपके आसपास के लोग भी आपसे खुश रहते हैं। क्योंकि जब आप दुखी होते हो तो आप एंग्री मूड में होते हो, आप कुछ भी बोलते हो, कुछ भी करते हो, पर खुशी में दूसरे भी खुश रहते हैं आपके आसपास। तो ये चीज़ एक मेरे साथ होती है।
so excitement is, is the expression of happiness.
Yes sir.
लेकिन मैंने जो अपना तजुर्बा, अपना एक्सपीरियंस जो समझा, क्या है कि, और ये बड़ी साधारण सी बात है, सिंपल चीज़ है, लेकिन शायद मुश्किल लगे आपको पहली बार जब सुन रहे हैं तो शायद you may feel that it is difficult, लेकिन just imagine that somebody is telling you something good about yourself. कोई आपकी तारीफ कर रहा है तो कैसे आपको पता लगता है? Somebody is saying, that word comes into your ears, that word is then passed on from the ears to a, another faculty within our brain which analyzes it कि क्या कहा किसी ने, कुछ लफ्ज आए और मैंने सुने, उसको वो दूसरा पार्ट ऑफ ब्रेन एनालाइज करता है, वो एनालाइज करके मैसेज भेजता है तीसरे और पार्ट के ऊपर कि बड़ी अच्छी बात हुई, मुझे अच्छा लगा, और उससे a another kind of sensation is released in your body which is very very pleasant sensation. And वो सेंसेशन जब प्लेजेंट है, that's when you feel happy. It's that sensation which is making you feel happy, not that word of praise which came into your ears. और यही चीज़ होती है जब आपको गुस्सा आता है या कोई चीज़ बुरी लगती है, कुछ भी आपके साथ जो, अ, मन में विचार आता है सैडनेस का, गुस्से का, किसी और चीज़ का, तो उसकी एक सेंसेशन अपनी बॉडी में रिलीज़ होती है। वो दुखद होगी तो आपको बुरा लगेगा और सुखद संवेदना होगी तो वो अच्छा लगेगा। लेकिन इसको <laughs> समझने के लिए प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है और उसके लिए अवेयरनेस हमें हर दम होनी चाहिए अपने बारे में कि मेरे साथ इस समय क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, वो उसकी हमें जागरूकता रहनी चाहिए। और वो जागरूकता के लिए ही कई लोग मेडिटेशन का सहारा लेते हैं, कई लोग, अ, ये कहते हैं कि let us live in the present, उसकी प्रैक्टिस करते हैं, अलग-अलग तरीके से होता है। तो इसको अगर एक्सपीरियंस करेंगे, it, it can be only at experiential level. ये समझ में आने से, आपने कह तो दिया कि समझ में आती है साहब, लेकिन जब तक एक्सपीरियंस नहीं करेंगे इसको तब तक पूरी तरह से समझ में नहीं आएगी। तो एक्सपीरियंशियल लेवल पर, क्योंकि मैंने जब पूछा कि आपको एक्स-, क्या एक्सपीरियंस होता है जिस वक्त आप खुश होते हैं, तो ये एक बड़ी चीज़ है। और इसको अगर समझेंगे तो फिर हमको आगे दो बातें समझ में आएंगी कि happiness is a phenomena which is only within ourselves, it's nowhere outside. It's, it's not where when you make somebody happy, that makes you in turn happy, is not necessarily true. The concept of happiness is only in yourself, within yourself.
सारे कर्म हम करते हैं अच्छे या बुरे, फिर हम किसी दूसरे को क्रेडिट देते हैं तो हमें खुशी होती है, और किसी का क्रेडिट छीनकर हमें गिल्ट सा लगता है। तो फिर सर हम ऐसा क्या करें कि खुशी को हमेशा हमारी तरफ ही रखा जा सके?
जिस दिन हमें समझ में आ जाएगा कि देने में जो मज़ा है वो लेने में नहीं है, उस दिन ये बात, मतलब फिर कोई गुंजाइश अनहैप्पीनेस की कहीं रहेगी नहीं। Any question so far on this, what explanation I have given?
Sir मेरा क्वेश्चन ये है कि जब सारे काम हम खुद करते हैं, मीन्स सारे कर्म हम करते हैं अच्छे या बुरे, फिर हम किसी दूसरे को क्रेडिट देते हैं तो हमें खुशी होती है, और किसी का क्रेडिट छीनकर हमें गिल्ट सा लगता है। बल्कि सर दोनों ही केस में हमारा माइंड हमें ऑर्डर करता है। तो फिर सर हम ऐसा क्या करें कि खुशी को हमेशा हमारी तरफ ही रखा जा सके?
ये जो बात आपने कही है, ये तो एक it's a art of living. जिस दिन हमें समझ में आ जाएगा कि देने में जो मज़ा है वो लेने में नहीं है, उस दिन ये बात, मतलब फिर कोई गुंजाइश अनहैप्पीनेस की कहीं रहेगी नहीं। ये जो उन्होंने बात कही, ये इनके क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है कि the moment you come to know that what is the happiness in giving. बहुत से लोगों को बेचारों को पता नहीं होता कि क्या है हैप्पीनेस, किस चीज़ में मिलती है, कैसे मिलती है।
जिन्होंने देना सीखा ही नहीं। कई लोग उनका केवल एक ही मात्र होता है कि मेरे पास आता जाए, सब कुछ आता जाए, संग्रह करते रहते हैं। उनके उनके पास खुशी का उनको एक्सपीरियंस ही नहीं होता। तो this is art of giving का जो है, देने में जो मज़ा है वो लेने में नहीं है।
कोई भी कोई बात बोलता है, कान तक जाती है, फिर माइंड में जाती है, माइंड में सेंसेशन होती है, फिर वो माइंड के अंदर कोई सीक्रेट मतलब कोई सा भी एक लिक्विड रहता है वो इजेक्ट होता है, उसके बाद पूरी बॉडी में फैलता है।
जी
तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, जब आपने बताया कि शरीर के अंदर ही रहती है हैप्पीनेस, तो वो व्यक्ति बाहर कैसे लाए? क्योंकि कभी-कभी कोई कुछ बात बुरी बोल देता है, उससे बुरा लगता है इंसान को, लेकिन उस चीज़ को हमेशा पॉजिटिव वे में, मतलब किसी ने कुछ बोला भी है तो एंग्री रेस नहीं होके होते हुए भी नॉर्मल एज ए हैप्पी कैसे रह सकते हैं?
हाँ,
मैं ये पूछना चाहूँगा वहाँ से।
बड़ा गहरा प्रश्न है ये कि यदि आपको कोई चीज़ बुरी भी लगे और उसकी वजह से बुरी सेंसेशन या अनप्लेजेंट सेंसेशन भी आपकी बॉडी में रिलीज़ हुई हैं, तो उसको कैसे पॉजिटिव रूप में रख के अपने आप को अनहैप्पी ना होने दें, यही प्रश्न था ना आपका। तो ये बड़े आपको इसके लिए तो बड़ा मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि जो सेंसेशन अच्छी सुखद है या दुखद है, दोनों ही स्थितियों में आपको इक्वानिमिटी रखनी पड़ेगी। यानी बहुत ज़्यादा अच्छी बात सुन के और अच्छी सेंसेशंस के प्रति, सुखद सेंसेशंस के प्रति यदि आप राग जगाने लगेंगे, और क्योंकि खुशी या दो दुख तभी होता है, एक किसी चीज़ के लिए राग जगाना, किसी के लिए द्वेष जगाना। जो सेंसेशन हमें दुखद लगती हैं उसके प्रति हम द्वेष जगाते हैं, हम कहते हैं नहीं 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 चाहिए, I don't want it, why me, why is it happening to me. ये हम कई बार प्रश्न पूछते हैं। आपके साथ कभी कुछ बुरा होता है तो आप क्या कहते हैं, why me, why is it happening to me, मैंने क्या बुरा किया किसी का, मैंने तो सबका अच्छा किया, मेरे साथ क्यों हो रहा है ये, क्यों होता है कि नहीं ये प्रश्न। पर उसके लिए हमें इक्वानिमिटी रखनी पड़ेगी। इक्वानिमिटी रखने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, चाहे वो मेडिटेशन के ज़रिए हो, चाहे किसी भी ज़रिए से हो। मैंने तो इक्वानिमिटी अभी भी मैं भी नहीं रख पाता हूँ। मैंने, मुझे 25 साल हो गए मैं, अ, विपश्यना प्रैक्टिस करते हुए, लेकिन फिर भी कभी-कभी वो इक्वानिमिटी छूट जाती है और उस समय तकलीफ़ होती है। वरना इक्वानिमस रहने लगें तो ना तो आप खुशी होगी, बहुत अच्छी बात आएगी तो बहुत ओवरजॉय नहीं होंगे, और दुख होगा तो भी, भी आप वैसे के वैसे रहेंगे। That is the real true art of living. लेकिन उससे तो हम अभी दूर हैं।
पर फिर भी छोड़िए मत, ये कोशिश मत छोड़िए। लेकिन जैसे आज आप चर्चा कर रहे हैं, हम डिस्कशन कर रहे हैं, आपके मन में बुद्धि के स्तर पर ये बात समझ में आती है कि हाँ सुभाष जी जो कह रहे हैं ठीक तो कह रहे हैं, लेकिन इसको कैसे मैं एक्सपीरियंशियल लेवल पे मानूं या समझूं, तो उसके लिए थोड़ा एक बार विश्वास करिए सामने वाला जो कह रहा है और अपनी मन कोई बात ठीक लग रही है, लेकिन उसके बाद उसके ऊपर चलने के लिए तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, चाहे मेडिटेशन के ज़रिए करिए, चाहे आप म्यूज़िक में मन लगाएं उसके ज़रिए करिए, या जो आपको अच्छा लगता हो उसको बार-बार करते रहने से आपको ये बात समझ में आने लगेगी।
सर, हमारे गोल्स कई बार बहुत बड़े होते हैं, लेकिन उसके पहले हमें छोटे गोल्स अचीव करना बहुत ज़रूरी होता है। और कई बार ऐसा होता है कि छोटे गोल्स हम अचीव नहीं कर पाते और नेगेटिविटी से घिर जाते हैं। तो इस टाइम ऐसा लगता है कि हम छोटे गोल्स जब अचीव नहीं कर पा रहे हैं तो बड़े गोल कैसे पूरे करेंगे। तो इस टाइम हम खुद को कैसे खुश रख सकते हैं?
Very good question again, thank you very much.
Thank you sir.
मैं इसका जवाब देता हूं, पर एक छोटा सा ब्रेक लेता हूं।
मेरे पास एक भगवती गीता का क्वोट है जिससे जैसे जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा अच्छा ही होगा, पर जो जानता और मानता है, जिसके पास है ज्ञान गीता का, उसका हर पल दूसरों के लिए ख्वाब होता है, किसी कारण उसके साथ तो जो होता है अच्छे के लिए होता है।
मतलब वो इनका कहना ये ना हिसाब करो ना टोटा पवे, पंजाबी में कहावत है। Welcome back. सो अभी ब्रेक के पहले एक सवाल पूछा गया कि जब हमारा छोटा गोल ही पूरा नहीं हो और वहीं पे हम अटक जाएं तो हम बड़े गोल को कैसे अचीव करेंगे। तो इसलिए हैप्पीनेस दूर है हमारे से। इसलिए उसका जवाब ये है कि पहले तो आप अपना लक्ष्य जब आपने तय कर लिया है कोई भी कि मुझे यहाँ पहुँचना है, तो आपको ये you should know it very well that उसको वहाँ पहुँचने के लिए मुझे शायद 100, 200, 500 कदम चलना पड़ेगा, या मेरी जर्नी हो सकता है बहुत सी चीज़ें उसमें मुझे करनी पड़ेंगी। For example, if you are doing M B A, if you are in the first semester, your first semester has got certain syllabi. You have to complete that and then you will go to the next semester and then you will have further knowledge to be imparted by your faculty. लेकिन अगर फर्स्ट सेमेस्टर में ही नहीं पूरा कर पाए, उसको ठीक से नहीं समझ पाए, तो सेकंड को समझ ही नहीं पाएंगे शायद। सो इसलिए उसका रास्ता ये बताया गया, you try to live in the present moment.
Though you have set your goal for future, but still try to remain in the present. If I do not remain in the present, which means if my mind goes into the past or into the future, I will not be able to concentrate on what I am doing now. Or what is happening with me at this moment, I will not be able to enjoy it because the mind has gone somewhere else. ये बात समझ में आई कुछ कि नहीं? लेकिन माइंड इतना चंचल है, इतना चलायमान है जिसको कहते हैं, कि वो बिल्कुल आपको पता नहीं लगेगा कब कहाँ का कहाँ चला गया। और उस वक्त प्रोफेसर साहब लेक्चर दे रहे हैं, आपका दिमाग कहीं और है, वो सारा समझ में ही नहीं आएगा। इसलिए फर्स्ट स्टेप में फेल हो गए तो अनहैप्पीनेस वहीं हो गई, तो वो गोल तक कभी पहुंच ही नहीं पाएंगे। So that's why it is said that live in the present. मेरा शो पहले अगर कहीं ने देखा होगा तो मैं बार बार ये बात कहता हूँ, टाइम एंड अगेन I से कि try to live in the present. And again I am telling you today that भूतकाल व्याकुल करे या भविष्य भरमाए, वर्तमान में जो जिए तो जीना आ जाए।
सर, आपने कहा है कि हमें सीखना चाहिए कि हम हर सिचुएशन में स्टेबल रहें, मतलब हैप्पीनेस हो तो ज़्यादा जॉयफुल एकदम से नहीं, एंड जब हमारे सामने ट्रेजिडी आए तो भी हम अपने आप को स्टेबल रख सकें। बट सर ऐसे में लाइफ कुछ
स्टेबल नहीं, equanimous.
Okay sir, but
Stable, stability comes next.
Okay, um, sir, but if we are not expressing ourselves in every moment and um, uh, हम एक ही जैसे हैं तो लाइफ मोनोटोनस नहीं हो जाएगी? मतलब it's like uh, it's important to express ourselves normally. Yes.
यही तो बड़ी चीज़ है। अगर अदरवाइज कंसेप्ट ऑफ हैप्पीनेस जो है ना, अगर आप कोई चीज़ आपके साथ अच्छा हुआ, you felt happy and you felt overjoyed, that is, that will remain temporary for a small period of time.
Hmm.
It will go away. Then what will you do? Where is happiness then? The concept of happiness is that how do I remain happy for always, every time.
Okay.
The only way you can remain happy ever is through remaining equanimous. And, uh, when you are happy, then you should not be overjoyed. जैसे किसी ने कहा कि when I feel happy, I get excited.
Hmm.
And when you get excited, what do you do? You can do something wrong also.
Hmm.
And concept of happiness is to remain happy all the time. How do you do that?
You tell me, tell me, what do you think? How can we remain happy always?
So it's like हम हर सिचुएशन में पॉजिटिव ही, पॉजिटिविटी ही ढूंढें, मे बी मतलब कुछ अगर गलत भी हो रहा है तो वी मे थिंक कि हाँ उससे कुछ अच्छा होगा।
हाँ, सो वह, वहीं पे घूम फिर के आ गए आप कि, कि if you feel positive, that means you will have to perforce remain equanimous.
वापस। Okay.
You will have to avoid thinking negative or too much positive.
Sir, मुझे ये पूछना था कि जैसे कि अभी ये सेशन ऑर्गेनाइज हुआ है या बहुत सारे ब्लॉग्स हैं जो बताते हैं कि हमेशा खुश कैसे रहना है या, अ, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिससे हम लोग हमेशा खुश रहने की कोशिश करते हैं। तो मुझे ये पूछना है कि ऐसा क्यों है कि पूरी दुनिया हमेशा कंटिन्यूअसली खुश रहने के पीछे भाग रही है? क्या हो जाएगा अगर हम कुछ समय के लिए दुखी रहेंगे तो, मतलब क्या फ़र्क पड़ जाएगा? मतलब वो जो दुख वाला पार्ट है, सैडनेस वाला पार्ट है हमारी लाइफ में, वो भी तो हमें कुछ ना कुछ सिखा के ही जाएगा ना। क्यों हम एक पूरी एक, अ, पूरी लाइफ खुश रहना चाहते हैं? Every experience is valuable to us, so why we are running?
So what you are saying is, when happiness is also not permanent, nor is the sad part permanent in life.
So enjoy every part of life, whether it is sadness or happiness or joy or anything.
Very good. That is, see, that is what is called equanimity. That is what is called equanimity. That enjoy every moment, whether you are sad or you are happy. The only thing is, only thing what I have added in your life now is to tell you the word, what is the word, right word to remain happy? Equanimity. But you have said, na, enjoy every moment. How do you enjoy every moment? Only through equ-, remaining equanimous, nothing else.
जैसा आपने कहा कि हम हमेशा खुश कैसे रह सकते हैं, अभी इसके पहले आपने क्वेश्चन कहा था, तो मेरे पास एक भगवती गीता का क्वोट है जिससे जैसे जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा अच्छा ही होगा, पर जो जानता और मानता है, जिसके पास है ज्ञान गीता का, उसका हर पल दूसरों के लिए ख्वाब होता है, किसी कारण उसके साथ तो जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो अगर हम हमेशा यही सोचते रहें कि अगर मेरे साथ आज कुछ गलत हो रहा है वो फ्यूचर में मेरे के लिए कुछ अच्छे के लिए हो रहा है, तो मैं खुश रह सकता हूँ हर पल।
Very good. <laughs> मतलब वो इनका कहना ये, ना हिसाब करो ना टोटा पवे। पंजाबी में कहावत है कि ना तो हिसाब करो ना नुकसान <laughs> होगा। Good, good way of living it.
Sir, मेरा क्वेश्चन ये था कि, अ, बहुत सारे स्पीकर्स, मोटिवेशनल स्पीकर्स या हमारे बड़े भी हमें कहते हैं कि गोल रखना चाहिए। गोल रखने से हमें हमारी, अ, चीज़ें अचीव करते आती हैं एंड then successful feel होता है या हैप्पीनेस फील होती है। सर, लेकिन, अ, मैंने ऐसा भी सुना है और फील भी किया है कि अगर सिंगल माइंडेड गोल लेकर आप चल रहे हो, हम ये मानते हैं कि हर चीज़ का एक परिणाम होता है, तो उस गोल का भी एक परिणाम होता है।
सर मतलब जैसे अगर कोई बिजनेसमैन है जिन्होंने बहुत बचपन से मेहनत की है, बड़े होकर वो बहुत सक्सेसफुल हुए हैं, then ऐसा भी होता है कि उनके घर वाले उनसे बात नहीं करते। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चर देने वो जाते हैं, बट घर में तनाव रहता है या फिर घर में बात नहीं होती। सर तो इसकी मतलब जितने आपने मेहनत की है उसकी कीमत आपको कैसे चुकानी पड़ेगी, या फिर हम कैसे इस बात में बैलेंस बना सकते हैं कि हम जो कर रहे हैं या फिर उस मतलब जो हमें गोल अचीव करना है वो हम अचीव भी कर पाएँ और साथ ही साथ हमारे मतलब आसपास वालों को या फिर जिनसे आप अटैच्ड हैं उनको खुश भी रख पाएँ।
ये लाइफ का एक हर एक आदमी को अपना लाइफ में ये डायलमा रहता है, लेकिन आप अगर ये समझें कि मैं कौन हूँ मेरे परिवार को खुश रखने वाला, जब आप ये प्रश्न पूछेंगे तो आपके मन में जवाब आएगा कि शायद मैं नहीं हूँ, शायद मेरे पावर में नहीं है। और अगर उन्हें अनहैप्पी रहना है किसी को, अगर कोई नेगेटिव सोचता ही है हर बात के बारे में, आप जितना मर्जी उसके लिए कर लीजिए, वो फिर भी आपको बुरा भला ही कहेगा। So don't try to find happiness again in your family और somebody else. That's what I come back to the concept. Happiness is a concept within yourself, inside yourself. Now you are seeking happiness outside. You are seeking happiness in, I should find, fix my goal. When I achieve that goal of mine, I'll feel happy. You are seeking a happiness outside world. Then again you are saying, जैसे आप मोटिवेटर स्पीकर हो, हमारे यहाँ तो अच्छी अच्छी बात करते हो, लेकिन घर में जाके अपने परिवार से बात ही ना करते हो शायद। हाँ, तो अब, अब ये, ये तो मैं ये सोचूं कि मैं घर वालों को भी खुश रखूं, बाहर वालों को भी खुश रखूं, तो नहीं होगा। Happiness is concept which is within yourself.
Sir बहुत सारी बार ऐसा होता है कि जैसे हम जब फैमिली से दूर रहते हैं तो हमें लोनलीनेस की सेंसेशन होती है, तो उस टाइम पर हैप्पी कैसे रह सकते हैं?
You enjoy your loneliness.
Not always sir.
Why not? I mean, मैं तो that's the best time I ever, ever have when I am all by myself.
But sir कई बार ऐसा होता है ना कि हमें ऐसा लगता है कि कोई है ही नहीं हमारे आसपास, हमें किसी की कंपनी चाहिए होती है या फिर हम
अपनी कंपनी ढूंढिए ना, आपके अंदर सब कुछ है। पहचानिए अपने आप को, अपनी ताकत को पहचानिए। आपके अंदर बहुत कुछ है, उसको देख नहीं रहे हैं हम।
कैसे?
<laughs> क्योंकि हम जानते ही नहीं कि हमारे अंदर कुछ ताकत है, हमारे अंदर प्रतिभा है। देखिए कैसे मैं समझाता हूँ आपको, जवाब देता हूँ। आप बहुत बार अभी जैसे you are a girl, आप हॉस्टल में रहते हैं कि परिवार के साथ?
सर हॉस्टल।
हॉस्टल में रहती हैं। तो हॉस्टल में जब बाहर जाते हैं शाम के टाइम अंधेरा होने के बाद, अकेली चली जाती हैं कि दो तीन सहेलियां और जाती हैं?
अकेले तो नहीं सर।
अकेले नहीं जाती। क्यों? क्योंकि डर लगता है। आपने अपनी लिमिटेशन बना ली। You have created a barrier, you have created your own limitation कि मैं कमज़ोर हूँ, मैं अगर अकेली बाहर गई तो शायद मेरे साथ कुछ बुरा हो सकता है। आपने अपने बैरियर बना ली, आपने अपनी बाउंड्री बना ली। तो इसलिए आप, आप, आपके अंदर इच्छा शक्ति, ताकत आपके अंदर है, लेकिन हमने अपने आसपास की अपब्रिंगिंग की वजह से we create our own boundaries, we create our own, own limitations. We say कि भाई मैं तो यार, मैं तो गरीब आदमी का बच्चा हूँ, मैं पढ़ाई कैसे करूँगा, अच्छे स्कूल में कैसे जाऊँगा, मैं लड़की हूँ, कल को कोई तंग कर देगा, मैं कमज़ोर हूँ। क्योंकि आपको बार-बार बताया गया है, बचपन से बताया गया लड़कियाँ कमज़ोर होती हैं। नहीं, ये, ये सच्चाई नहीं है। सो, इसलिए मैं ये कहता हूँ कि break the boundaries, go beyond the boundaries which we have created ourselves. मेरे साथ मेरे बीच में है Disha Tiwari. She is only 13 years old. Welcome, स्वागत।
Hello sir.
God bless.
Thank you sir.
Good, good.
Overall happiness को प्रैक्टिकल लाइफ में मतलब बाय हार्ट देखें या बाय माइंड, मतलब जो भी चीज़ें आपके साथ हो रही है, थिंग्स व्हाटएवर, तो उसको बाय हार्ट, हार्ट फेस करें या बाय माइंड?
देखिए, मैं अभी आपको किसी एक ऐसे व्यक्ति से मिलाता हूं जहां उनको मिलने के बाद शायद आपको आपकी बात का जवाब मिल जाए, ये जो प्रश्न आपने पूछा है। और मेरे साथ मेरे बीच में है Disha Tiwari. She is only 13 years old. Welcome, स्वागत।
Hello sir.
God bless.
Thank you sir.
Good, good. देखिए, दिशा के बारे में हमने कुछ इकट्ठा किया, आप देखिए।
दिशा से बदली समाज की दशा। धूम्रपान न सिर्फ सेवन करने वाले इंसान को नुकसान पहुंचाता है, बल्कि इसकी लत शरीर के साथ-साथ पूरे घर को बर्बाद कर देती है। इंदौर की 13 साल की दिशा से बेहतर इस दर्द को और कौन समझ सकता है। एक दिन अचानक दिशा के दादाजी दुनिया को अलविदा कह गए। मासूम दिशा के लिए ये किसी सदमे से कम नहीं था। दिशा के दादाजी उसके सबसे अच्छे दोस्त थे। उनके जाने के बाद दिशा की जिंदगी में एक अजीब सा खालीपन आ गया। अचानक दादाजी का जाना उसे अक्सर बेचैन करने लगा। एक दिन दिशा ने मां से जिद की तो पता चला कि उसके दादाजी की मौत धूम्रपान करने से हुई है।
दिशा ने उसी दिन एक शपथ ली कि वो अपने आसपास के लोगों को धूम्रपान से दूर रहने के लिए जागरूक करेंगी।
मैं इसमें लोगों में अवेयरनेस फैलाती हूँ कि how harmful and dangerous cigarette is and what can it do to your life and just it can destroy you, fully destroy you. और मैं यही चाहती हूँ कि ये बात सब जानें और ये बात सब एग्री करें कि सिगरेट कितनी ज़्यादा ख़तरनाक है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये अवेयरनेस पहुँच सके कि इसे ना इसका हम सेवन करें और ना ही अपने आसपास वालों को करने दें।
दिशा धूम्रपान छोड़ने का वादा करने वाले का नाम, फोन नंबर और घर का पता अपनी डायरी में लिख लेती है और साल में कई बार फोन पर बात कर उनसे पूछती भी रहती है कि उन्होंने धूम्रपान छोड़ा या नहीं। दिशा के माता-पिता को भी दिशा की इस पहल पर गर्व है।
किसी ने डांट दिया या कुछ बोल दिया तो फिर वो दुखी होकर आती है तो मैं बोलती हूँ बेटा अच्छा काम कर रहे हो तो उसके लिए तो परेशानी आएंगी, फेस करो, आगे बढ़ो।
उम्मीद है नशा मुक्त समाज बनाने में 13 साल की दिशा की ये कोशिश मील का पत्थर साबित होगी।
इनके माता-पिता भी यहाँ हैं हमारे बीच में, उनसे भी मैं मिलाऊंगा आपको। पर दिशा, अपनी डायरी लाई हो?
यस सर, मैं डायरी भी लाई हूँ और मैंने जो नो स्मोकिंग के ऊपर बुक लिखी है मैं वो भी लाई हूँ आपके लिए।
मेरे लिए? मैं तो स्मोक नहीं करता हूँ,
यस सर। सर तो, अ, ऐसा नहीं है कि जो लोग स्मोक करते हैं मैं सिर्फ वो उनको देती हूँ। मुझे, मैं मेरी बुक उन सबको देना चाहती हूँ जो मुझे लगता है मुझे सपोर्ट करेंगे और मेरे मिशन को आगे बढ़ाएंगे, और वो सब लोग हैं, मैं चाहती हूँ वो सब लोग सपोर्ट करें और इसीलिए मैं मेरा मैसेज सब तक पहुँचा रही हूँ।
लेकिन, अ, फिर भी, अ, आपको जो आज जो हम चर्चा कर रहे थे यहाँ, कंसेप्ट ऑफ हैप्पीनेस, अभी उसने सवाल पूछा जैसे, तो आप क्या कहेंगी, what is happiness के मायने क्या हैं आपके लिए?
अ, मुझे पर्सनली पता है, मेरे साथ पूरा वो केस हुआ है कि, अ, I lost my grandfather and I know how it feels, and मुझे ये भी पता है कि अगर वो सामने वाला के साथ अगर वो होगा तो उसको कितना दुख पहुंचेगा। अगर आप उस पर्सन को ये रियलाइज़ करवाने में सक्सेसफुल हो गए हो कि, अ, हाँ वो सच में बुरी चीज़ है, तो वो आपके लिए एक सबसे ज़्यादा बड़ी खुशी है कि आपने किसी को, अ, वो चीज़ खुद फेस करने से बचा लिया है, वो दुख फेस करने से बचा लिया है।
Very good, very good. Any question you have from Disha?
Uh, मुझे आपका मिशन ज्वाइन करना है तो what should I do?
अ,
आपके मिशन में ज्वाइन करना चाहते हैं वो।
आपको कुछ नहीं करना इसके लिए, आपको सिंपल से, जब अगर आप स्मोकिंग करते हो, मुझे तो नहीं लगता आप स्मोकिंग करते हो, पर अगर आप स्मोकिंग करते हो तो आप उसको सबसे पहले स्टॉप कीजिए।
नहीं।
सबसे पहले तो आप छोड़िए।
हाँ।
हाँ।
और अगर आपके आसपास कोई स्मोकिंग कर रहा है, सबसे बड़ी चीज़ अगर फैमिली में या रिलेटिव्स में, कलीग्स में या कोई भी स्मोकिंग कर रहा है, तो एटलीस्ट आप चुप ना रहें उस समय उनको देख के, आप एक बार उनको टोके ज़रूर।
हम्म। मैंने अपने मैंने अपने फ्रेंड्स की तो बंद करवा दी है।
बस आप पहले से ही मेरे मिशन में सपोर्ट कर ही रहे हैं फिर।
बस देखिए कितनी बड़ी अच्छी बात उसने कही कि आपने कहा कि आपके मिशन में कैसे शामिल हों, उसके लिए आपको इससे पूछने की जरूरत ही नहीं है, आप अपना काम खुद करना शुरू कर सकते हैं।
ओके।
आपने 5000 लोगों को अभी तक काउंसिल किया, उसमें से केवल 1000 ने छोड़ा, तो जो 4000 ने नहीं छोड़ा उसके लिए दुख हुआ आपको?
बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो छोड़ देते हैं और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उस टाइम मतलब उस टाइम हाँ बोल के फिर।
तो आप अभी वो जो गीता का ज्ञान दे रहे थे, तो ये है असल गीता का ज्ञान। उसके बाद मेरे बीच में कौन है? रंजीत सिंह जी। ये डांसिंग कांस्टेबल के नाम से जाने जाते हैं, आप सब जानते हैं लगता है।
लोगों ने सर इसको डांस का रूप दे दिया है कि डांस करता हूँ। It's not a dance, I am just enjoying myself. कि मुझे अगर यहाँ आठ घंटे खड़े रहना है तो मैं ऐसे या ऐसे खड़ा हो नहीं सकता, मैं जस्ट अपना काम कर लेता हूँ। तो बस मैं आपको दिखा देता हूँ।
सुभाष चंद्रा शोमध्ये भाग घेण्यासाठी S C show at Subhashchandra dot com वर मेल करा किंवा एस एम एस करा एस सी शो स्पेस द्या आपला प्रश्न लिहा आणि पाठवा पाच सात पाच सात पाच वर.